ये वाली वीडियो HDFC bank के लिए नहीं है, ये वीडियो है SBI के लिए, ठीक है, SBIN। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग इसे पाँच साल में कंपेयर कर रहे हैं। पाँच साल पहले अगर किसी ने दोनों कंपनीज में इन्वेस्टमेंट किया होगा तो उसे SBI में ज़्यादा फ़ायदा हो रहा होगा, एक्चुअली डबल फ़ायदा हो रहा होगा। HDFC में 55% है, SBI में 102% है। लेकिन ये स्टोरी बिल्कुल डिफरेंट लगती है। अगर आप इसे मैक्स में चेक करें तो आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखेगा। HDFC ने दिए हैं पच्चीस हज़ार परसेंट एंड SBI ने दिए हैं सिर्फ तीन हज़ार चार सौ परसेंट। मेरे हिसाब से इसका सिंपल सा मतलब ये है कि पहले के मतलब जो बहुत बहुत पहले के जो इन्वेस्टर्स होंगे उनको तो SBI के कंपैरिजन में HDFC ने बहुत पैसे कमा के दिए हैं, लेकिन पाँच साल में अगर SBI बीट कर रहा है HDFC को तो इसका मतलब हम लोग ये मान सकते हैं कि SBI में कुछ तो बेटर हो रहा है, ठीक है, बेटरमेंट हुआ है। पाँच साल के ड्यूरेशन में इस तरह का परफॉर्मेंस देना खराब नहीं है, ठीक है। आप बहुत सारे यूट्यूबर्स को बोलते हुए सुनेंगे कि SBI में प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम होती है गाइस। प्रॉब्लम यही होती है कि कोई भी बैंक या कोई बड़ा आदमी आ, इंडिया का अगर ट्रबल में आता है तो उसमें सबसे पहले हेल्प करने के लिए कूदती है SBI या कोई भी स्टेट गवर्नमेंट वाली या जो भी नेशनल बैंक होते हैं वो कूदती है, ठीक है। तो उसमें SBI का नाम सबसे पहले आता है और उसकी वजह से क्या होता है, SBI के प्रॉफिट्स गिरते हुए दिखते हैं, जो कि इसके इन्वेस्टर्स के लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो सिर्फ इकलौता रीज़न यही है SBI को हर किसी चैनल पे आप नो बोलते हुए सुनेंगे, लेकिन अभी अगर पाँच साल में इसने ऐसा परफॉर्मेंस दिखाया है तो इसे हम लोगों को एक चांस देना चाहिए। ओके, चलिए अब इसके फंडामेंटल्स वगैरह हम लोग चेक कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए स्टॉक का पी एवरेज जो हम लोग मानते हैं पंद्रह, उससे भी बहुत ज़्यादा कम चल रहा है। ओके, मार्केट कैप तो देखने की ज़रूरत ही नहीं है, इंडिया की सबसे बड़ी बैंक है ये पब्लिक सेक्टर की। और प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो 57% है, अच्छी बात है। ROC इसका बहुत बेकार है, ROE average से थोड़ा बेटर है। ओके, तो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, जो पैसा ये लोग लगाते हैं उस पर जो रिटर्न आता है वो बहुत ही बेकार है, लेकिन जो इक्विटी में रिटर्न आता है हर इक्विटी के ऊपर वो बेटर है, ठीक है। आप पाँच साल का भी देखेंगे तो वो आपको बेटर देखने को मिलेगा, लेकिन ROC आप तीन साल का भी देखेंगे तो बहुत ही बेकार देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन सिर्फ इसलिए है क्योंकि ये गवर्नमेंट की कंपनी है। ओके, डिविडेंड भी देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा डिविडेंड ये कंपनी देती है अपने इन्वेस्टर्स को। अब इसका लॉन्ग टर्म का अगर हम लोग चार्ट देखेंगे, प्राइस चार्ट, तो बिल्कुल भी मुझे तो इम्प्रेसिव नहीं दिख रहा। जो भी इसमें तेज़ी आई है वो यहाँ से ही आई है, और नहीं तो आप पहले देखेंगे तो टाटा मोटर का जैसा स्विंग वाला चलता है ना, तो वैसे ही स्विंग वाला इसका हाल था कि बेस पे लो ऊपर बेचो, बेस पे लो ऊपर बेचो, बेस पे लो ऊपर बेचो, यही काम था इसमें, ठीक है। अभी बस इसका ये हुआ है कि बेस पे जिसने लिया होगा वो अभी भी बेच नहीं रहा होगा, वो होल्ड कर रहा होगा, और वो प्रॉफिट में होगा। लेकिन हिस्ट्री इसकी बहुत ही बेकार है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एटलीस्ट बहुत बेकार है। पी रेशियो अगर इसका चेक करेंगे तो अभी के टाइम पे ईपीएस ऊपर जाता हुआ दिख रहा है और पीई मीडियन के नीचे है, तो इन्वेस्टमेंट के लिए अभी अभी भी ये स्टॉक अच्छा माना जाएगा अगर आप इसका आरओसीई इग्नोर कर दें तो। ठीक है, प्रॉफिट्स इसके अच्छे दिख रहे हैं, वैल्यूएशन अभी नीचे चल रही है, मीडियन के भी नीचे, तो एंट्री करने का सही टाइम है पीई रेशियो के हिसाब से। प्रॉफिट्स भी अगर एनुअल आप चेक करेंगे तो आपको ये बढ़ता हुआ दिखेगा। यहाँ तो कुछ खतरनाक ही जंप हो गया था और उसके बाद देखिए बढ़ रहा है, बढ़ रहा है और ये भी बढ़ रहा है। तो प्रॉफिट की जो परसेंटेज है बढ़ने की वो बहुत अच्छी है। ठीक है, इसलिए आपको ईपीएस में भी देखिए माइनस से प्लस, फिर उसके बाद इतना बड़ा जंप, फिर उसके बाद बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, है ना, तो लगभग डबल के आसपास ये होता हुआ अभी दिख रहा है। इसलिए आपको इसमें जो प्राइस चार्ट है उसमें भी आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर चेक करेंगे तो प्रमोटर्स के पास पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन थोड़ा सा कुछ पॉइंट्स में कमी हुई है। पिछले बार भी ऐसे ही हुआ था, उसके पिछले बार भी ऐसे ही हुआ था, तो कुछ ना कुछ इसमें प्रमोटर्स जो है अपना स्टेक कुछ पॉइंट्स में कम करते रहते हैं। और वो कम करने वाला कौन है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं, वो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, तो यहाँ से ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से शिफ्ट होकर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया दिखाने लगा है अभी। तो ऐसा नहीं है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसको पूरा बेच के अपना रख सकते हैं, वैसा कुछ नहीं है। ठीक है, तो है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही एक तरह से। तो इसी में कुछ कुछ स्टेक जो है कम किए जा रहे हैं बार बार, लेकिन उतनी टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि कुछ पॉइंट्स में ही है वो। अच्छी बात यह है कि एफ आई आई जो है उसमें स्टेक बढ़ा रही है और काफ़ी अच्छे से बढ़ा रही है। ठीक है, डी आई आई ने थोड़ा सा कम किया है लेकिन कुछ खास कम नहीं है, कुछ पॉइंट्स में ही कम है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है ओवरऑल न्यूट्रल देखने को मिल रहा है, कुछ खास चेंजेस इसमें देखने को नहीं मिल रहे। मेरे हिसाब से अगर आप इसे होल्ड कर रहे हैं, ठीक है, आप अगर इसे बेचने के बारे में सोच रहे हैं या प्रॉफिट आपको ज़्यादा नहीं दिख रहा वगैरह वगैरह जो भी आपके रीजंस हैं, तो देखो एक चीज़ हो सकती है कि ये जो लेवल है, ये पिछला वाला जो हाई है, यहाँ पे ये टच करके फिर से नीचे आने की कोशिश करे, फिर वापस जाए, फिर नीचे आने की कोशिश करे, ये कितने बार भी कोई भी स्टॉक कभी भी कर सकता है। ठीक है, तो एक ऑप्शन तो यही है कि ये इसका एक रेसिस्टेंस है, लेकिन जो मेरे हिसाब से इसका प्रॉफिट बुकिंग का जोन है वो 760 या 70 के आसपास में आना चाहिए, 760 के ऊपर में। ठीक है, 760 तक मेरे हिसाब से आपको इसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तब तो आप इसे रख सकते हैं काफ़ी टाइम तक, नहीं अगर आप स्विंग ट्रेडर हैं या आप शॉर्ट टर्म में पैसा बनाना चाहते हैं तो 760 मेरे हिसाब से इसका एक रेसिस्टेंस बनेगा इन फ्यूचर। इन फ्यूचर मतलब हाल फिलहाल के टाइम में। अब अगर आप इसमें एंट्री करना चाह रहे हैं तो मुझे लगता है कि 550 के नीचे में जब ये जाए तब इसमें डिस्कशन किया जा सकता है। 550 भी कोई बहुत अच्छा लेवल मेरे हिसाब से नहीं है, क्योंकि अगर आप इसकी हिस्ट्री देखेंगे तो हिस्ट्री इसकी कुछ खास नहीं है, है ना।
इसमें प्रॉफिट उन्हीं को ज़्यादा हुआ होगा जिन्होंने इसमें बेस में इन्वेस्टमेंट किया होगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। तो अब ये क्या पता अभी ऐसे करके पलट जाए, है ना, कुछ कह नहीं सकते। इसमें कुछ ना कुछ बीच बीच में होता ही रहता है। मार्केट में किसी दूसरी कंपनी में भी कुछ होता है या किसी और पब्लिक सेक्टर कंपनी में कुछ होता है, तो पता नहीं ये क्यों गिर जाता है, सबसे पहले गिरने लगता है ये, है ना। मार्केट में एजम्पशन बनने लगते हैं कि यही जाके हेल्प करेगा, तो इसीलिए इसमें इतने हाई पॉइंट पे इन्वेस्टमेंट करना बहुत डेंजरस हो सकता है। तो सेफ अगर आपको लेवल्स जानना है जो मेरे दिमाग में है वो है 450 का। 450 के जब ये नीचे जाएगा तो 440, 430 जो भी लेवल आपको मिल मिल जाए उस लेवल पे आप इसमें फंडामेंटल्स चेक कर सकते हैं, न्यूज़ वगैरह चेक कर सकते हैं। अगर उसमें आपको पॉजिटिविटी दिख रही है तो एंटर करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन इस लेवल पे मुझे लगता है ये थोड़ा सा रिस्की है, ठीक है। तो आ, इसके ऊपर मैंने video इसलिए बनाई क्योंकि देखिए एसबीआई में इक्विटीज़ में मतलब शेयर मार्केट में लोग ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करते, इसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है म्यूचुअल फंड के द्वारा, ठीक है। म्यूचुअल फंड में लोग बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं और उसमें एसबीआई के जो शेयर्स जिसमें होते हैं या एसबीआई स्मॉल कैप या एसबीआई के नाम के जो म्यूचुअल फंड बिकते हैं उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होते हैं लोगों के, और उसमें लोग पैनिक करने लगते हैं कि आ, मेरा प्रॉफिट इतना दिखा रहा था अब इतना दिखा रहा है वगैरह वगैरह वगैरह, क्योंकि उनको मार्केट की समझ नहीं होती, राइट। तो मेन ये video उनके लिए था। आपके पास भले शेयर एसबीआई का ना हो, अगर आपके पास म्यूचुअल फंड भी है तो भी आपको इससे रिलेट करना ईजी हो जाएगा, ठीक है। आपका म्यूचुअल फंड क्यों ऊपर जा रहा है, क्यों नीचे जा रहा है, अगर इन फ्यूचर नीचे जाता है तो क्यों जा रहा है, है ना। तो आप ये चार्ट वगैरह देख के आपके म्यूचुअल फंड में से भी जब एग्जिट करना चाहते हो तो आप वो प्लान कर सकते हो। जैसे मैंने 760 का एक लेवल बताया, तो 760 के बाद आप इसे ट्रैक कर सकते हो कि यहाँ से कितना ऊपर जाता है, और जब भी आपको पलटता हुआ दिखे तो आप म्यूचुअल फंड से या फिर इस शेयर से एग्जिट करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। कुछ थॉट्स हैं आपके तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। मिलते हैं अगले video में।